36 गड़ के बेटा नितेश साहू नेशनल यूथ अवार्ट को अपने नाम कर 36 गड़ को गवरवानमीत किया है मुंगेली जिला लोर्मी बलाग के फुलवारी गावनिवासी नितेश साहू को दिली में आयोजीत राष्टिय यूवा पुरुसकार समारों में यूथाइकान अवार्ट से सम्मानित किया गया नितेश साहू ने स्वराज एक्स्प्रेस से बाच्शित में बताया की क्रामिड परिवेश में जन्म लेने के कारण समाज के तमाम वी संगतियों एवं जटिलताओं को बहत शिद्दत से महसूस किया और पाया की अशिक्षा, रोडिया, असमानता, अंधविश्वास इनके मूल में है इन्हें दूर करने के लिए एक इमानदा इच्छा मन में होने के बावजूत उचित मार्ग दर्शन के अभाव में अनभव की कमी में सुनियोजित द्रिष्टी के अभाव में मैं कुछ विशेश कर पाने की स्थिती में खुद को समझ नहीं पाता था लेकिन कहीं न कहीं एक दिड़ संकल्पों मन में घर कर गया था कि अनकूल आउसर प्राप्त होते ही अतनी पूरी लगन से इस दिशा में कारे करूंगा मुझे अपार प्रसंता है कि भारत सरकार द्वारा राश्टी युवा पुरुसकार दे कर मेरे कारेों का सम्मान किया जा रहा है जो राश्ट प्रेम एवं समुदाईक विकास के छेत्र में बेहतर कारे करने पर दिया जाता है चोटे से गाउं से निकले मितेज काहू ने इस सफलता का स्क्रे अपने माता पीता, गुरु जन और मीडिया के सांथियों को दिया है और सांथ ही कहा है कि जिस उदेशे से उसको अवार दिया गया है उसको अथक प्रयास करते हुए आगे बढ़ाने की बात कही रापूते एक प्रेश इपोर्टर सप्ट्या राजपूर